कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे टॉप एमसीक्यू सीरीज में। कल तक हमने क्या देखा था, जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में बताएं कल तक हमने क्या-क्या अपना पढ़ाई किया था। तो आपको पता है कि कल तक हमने सविनय अवज्ञा आंदोलन के दोनों चरणों पर चर्चा की थी। ठीक है, कितने चरणों पर? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दोनों चरणों पर हमने चर्चा की थी। कुछ क्वेश्चन करता हूं मैं आपसे, उसका पहले आप मुझे आंसर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ना शुरू करते हैं। पहला आप मुझे बताएं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत जो प्रथम चरण था उसमें कहां-कहां पर मुख्य रूप से जंगल सत्याग्रह हुए थे। प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय कहां-कहां पर प्रमुख रूप से जंगल सत्याग्रह हुए थे, सभी का डेट और उसके जंगल सत्याग्रह के नाम आप मुझे जल्दी लिखकर बताएं कमेंट सेक्शन में। दूसरा क्वेश्चन आपके लिए कि द्वितीय चरण का सविनय अवज्ञा आंदोलन जब हुआ तो उसमें छत्तीसगढ़ के अंतर्गत प्रथम सत्याग्रही कौन थे? दूसरे चरण के सविनय अवज्ञा आंदोलन में छत्तीसगढ़ में प्रथम सत्याग्रही कौन थे? ये दो आप मुझे, मैं आपको क्वेश्चन दिया हूं, इसका क्या करें आप सबसे पहले आंसर दें, फिर हम क्या करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है क्या, तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं छत्तीसगढ़ का पार्ट थ्री, उस पर क्या करेंगे आगे चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के उपरांत फिर क्या होता है यहाँ पर, तो छत्तीसगढ़ में महात्मा गांधी की दूसरी छत्तीसगढ़ यात्रा होती है। ठीक, महात्मा गांधी ने पहली बार छत्तीसगढ़ की यात्रा कब की थी ये बताएं आप मुझे पहले कि महात्मा गांधी ने पहली बार छत्तीसगढ़ की यात्रा कब की थी, उनके आने का उद्देश्य क्या था, उनके साथ में कौन आए थे, कहां से वो आए और यहां से फिर वो कहां के लिए रवाना हुए, इन सभी चीजों को क्या करें आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताएं। देखते हैं हम आज का अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बोल रहा है गांधी जी 1933 में छत्तीसगढ़ की द्वितीय यात्रा किस माह में प्रारंभ की थी? गांधी जी ने 1933 में छत्तीसगढ़ की द्वितीय यात्रा किस माह में प्रारंभ की थी? तो जनवरी में किया था, दिसंबर में, नवंबर में कि अगस्त में? किस माह में गांधी जी ने अपनी दूसरी छत्तीसगढ़ यात्रा प्रारंभ की थी? सबसे पहले तो आप मुझे बताएं कि पहली छत्तीसगढ़ यात्रा इन्होंने किस माह में प्रारंभ की थी? जल्दी बताएं, पहली छत्तीसगढ़ यात्रा किस माह में प्रारंभ की थी? बता दिया आपने, ठीक। तो हमको पता है कि गांधी जी जो थे वो नवंबर 1933 में क्या हुए थे? तो छत्तीसगढ़ की यात्रा में दूसरी बार आए थे। कितने बार? तो दूसरी बार आए थे। कब? तो नवंबर 1933 में। ठीक है, कब? तो नवंबर 1933 में दूसरी बार। कितने से कितने नवंबर के लिए? जल्दी बताएं। ठीक है, ऐसा नहीं पूछ रहा हूं, पढ़ाऊंगा भी आप लोग को, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है। क्या नहीं लेना है? टेंशन नहीं लेना है, सिर्फ पढ़ाई करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, गांधी जी का छत्तीसगढ़ में दूसरी बार आने का क्या उद्देश्य था? गांधी जी का छत्तीसगढ़ में दूसरी बार आने का क्या उद्देश्य था? पहला, सविनय अवज्ञा आंदोलन करना, दूसरा, खादी का समर्थन करना, तीसरा, महिला कल्याण और चौथा, अछूतोद्धार। क्या कारण था गांधी जी का दूसरी बार छत्तीसगढ़ आने का? जल्दी आप अपना आंसर लगाएं। लगा लिया आंसर आपने? चलिए पढ़ते हैं पहले, फिर हम क्या करेंगे इसके बारे में चर्चा करेंगे। हेडिंग डालेंगे क्या आप? महात्मा गांधी की द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा। ठीक है, क्या हेडिंग डालेंगे? महात्मा गांधी की द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा। ठीक है, महात्मा गांधी की द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा। सबसे पहले तो आप जानें कि समय क्या था, महात्मा गांधी के द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा का समय क्या था। तो 22 से 28 नवंबर 1933। ठीक है, कितना? तो 22 से 28 नवंबर 1933 को महात्मा जी किस दौरे पर थे? तो महात्मा गांधी जी छत्तीसगढ़ के दौरे पर थे। क्लियर है? कब से कब तक? तो 22 से 28 नवंबर 1933 तक ये क्या थे? तो महात्मा गांधी जी छत्तीसगढ़ दौरे पर थे। इनका आने का उद्देश्य क्या? तो महात्मा गांधी के आने का उद्देश्य था हरिजन उत्थान। ठीक है, क्या था? तो हरिजन उत्थान क्या था महात्मा गांधी के छत्तीसगढ़ आने का मुख्य उद्देश्य था। इस बार महात्मा गांधी के साथी जो क्या हुए थे, तो उनके साथ छत्तीसगढ़ आए थे। आप पहले बताएं मुझे कि महात्मा गांधी के पहली बार छत्तीसगढ़ आने का उद्देश्य क्या था और उनके साथ पहली बार कौन-कौन से जो नेता थे वो छत्तीसगढ़ आए थे। सबसे पहले बताएं आप मुझे कि महात्मा गांधी के पहली बार छत्तीसगढ़ आने का क्या उद्देश्य था और उनके साथ कौन से नेता और आए थे। फिर मैं आपको दूसरा बताता हूं। तो जो महात्मा गांधी हैं इनके द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा के अंतर्गत मीराबेन, मीराबेन महादेव देसाई, मीराबेन महादेव देसाई, ठक्कर बापा और जमुना लाल बजाज, जमुना लाल बजाज, जमुना लाल बजाज, ये क्या थे? तो ये थे साथी। किसके साथी थे? तो महात्मा गांधी जी के साथी थे। किसके? तो द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा के। किसके? तो द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा के। इसके बाद आप देखें, समय हो गया, उद्देश्य हो गया, साथी हो गया। फिर सारथी इनके ड्राइवर पहले में कौन थे? तो हजारीलाल जैन जी थे, और दूसरे में भी कौन है? तो हजारीलाल जैन जी ही हैं। ठीक है, कौन है? हजारीलाल जैन जी क्या हैं? तो इनके दूसरे छत्तीसगढ़ यात्रा के भी क्या हैं ये? तो इनके सारथी हैं। इनकी यात्रा आप मुझे बताएं कि महात्मा गांधी पहली बार, महात्मा गांधी का जो है आगमन था वो कहाँ से हुआ था और वो छत्तीसगढ़ से फिर कहाँ के लिए रवाना हुए थे, जल्दी बताएं आप। तो हमने देखा था कि पहली बार जो महात्मा गांधी हैं वो कहाँ से आए थे? तो वो कलकत्ता से आए थे, और कलकत्ता से आने के उपरांत फिर वो कहाँ के लिए रवाना हुए थे? तो गोंदिया के लिए रवाना हुए थे। सॉरी, गोंदिया के लिए नहीं हुए थे, कहाँ के लिए हुए थे? नागपुर के लिए रवाना हुए थे। इस बार जो महात्मा गांधी है उनका आगमन नागपुर से होता है। ठीक, कहाँ से होता है? नागपुर से। और फिर आने के बाद छत्तीसगढ़ में अपने प्रवास के उपरांत वो गोंदिया के लिए प्रस्थान करते हैं। ठीक है, कहाँ के लिए? गोंदिया के लिए प्रस्थान करते हैं, और गोंदिया होते हुए फिर आगे बालाघाट चले जाते हैं। ठीक है, कौन? महात्मा गांधी गोंदिया होते हुए फिर बालाघाट चले जाते हैं। अब छत्तीसगढ़ के अंतर्गत इन्होंने कहाँ कहाँ की यात्रा की? तो इस बार की जो इनकी यात्रा है वो शुरू होती है दुर्ग से। ठीक है, कहाँ से? दुर्ग से। दुर्ग के उपरांत फिर ये कुम्हारी होते हुए जाते हैं रायपुर, और रायपुर के बाद फिर ये जाते हैं धमतरी, ठीक है, कहाँ जाते हैं? धमतरी। और धमतरी के बाद फिर जब ये रायपुर के लिए आते रहते हैं तो बीच में ये राजिम में रुकते हैं कुछ समय के लिए और जनता को संबोधित करते हैं। और फिर कहाँ आते हैं? रायपुर। और रायपुर से फिर ये चले जाते हैं बिलासपुर। ठीक है, कहाँ चले जाते हैं? बिलासपुर। और बिलासपुर के उपरांत फिर जो महात्मा गांधी रहते हैं ये भाटापारा होते हुए, ठीक है, कहाँ होते हुए? तो भाटापारा होते हुए फिर रायपुर आते हैं और रायपुर से फिर ये ट्रेन पकड़कर कहाँ चले जाते हैं? गोंदिया चले जाते हैं। ठीक, कहाँ चले जाते हैं? रायपुर से ट्रेन पकड़कर। तो रायपुर से ट्रेन पकड़कर महात्मा गांधी गोंदिया के लिए प्रस्थान करते हैं और गोंदिया होते हुए फिर आगे वो बालाघाट चले जाते हैं। ठीक है, कहाँ चले जाते हैं? बालाघाट चले जाते हैं। क्लियर है? तो ये छत्तीसगढ़ में उनके यात्रा का क्या है क्रम है कि पहले कहाँ आए, उसके बाद कहाँ गए, फिर उसके बाद कहाँ गए और फाइनली फिर सबसे पहले मतलब सबसे बाद पूरा छत्तीसगढ़ घूमने के बाद वो कहाँ चले गए। क्लियर है? यहाँ तक समझ में आ गया? समझ में आया कि नहीं आया? जल्दी बताएं आप। ठीक, बढ़े आगे, देखते हैं। अब छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जब ये घूम रहे हैं तो किस किस स्थान पर इनके द्वारा क्या क्या कार्य किया गया। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत सबसे पहले कहाँ रहे ये? दुर्ग। तो दुर्ग के अंतर्गत इनके आने का समय क्या? तो इनके आने का समय है 22 नवंबर 1933। ठीक है, समय क्या है? तो 22 नवंबर 1933। क्लियर है? महात्मा गांधी का जो स्वागत है ये दुर्ग रेलवे स्टेशन पर किया गया। ठीक, कहां पर किया गया? तो दुर्ग रेलवे स्टेशन में क्या किया गया? तो दुर्ग के रेलवे स्टेशन में महात्मा गांधी जी का स्वागत किया गया। इसके उपरांत जो हमारा गांधी चौक है दुर्ग का, इस दुर्ग के गांधी चौक में क्या दिया गया? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा भाषण दिया गया। ठीक है, कहाँ? तो गांधी चौक दुर्ग में। गांधी चौक दुर्ग में क्या किया गया? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा भाषण दिया गया। ठीक है, कहां पर भाषण दिया गया? तो दुर्ग के गांधी चौक में महात्मा गांधी जी के द्वारा क्या दिया गया? भाषण दिया गया। क्लियर है यहां तक समझ में आ गया? ठीक, इसके बाद जो महात्मा गांधी हैं ये क्या करते हैं? तो महात्मा गांधी दुर्ग से कुम्हारी होते हुए, ठीक है, कहां होते हुए? तो दुर्ग से कुम्हारी होते हुए ये कहां पहुंचते हैं? तो ये पहुंचते हैं रायपुर। ठीक, कहां पहुंचते हैं? तो दुर्ग से कुम्हारी होते हुए महात्मा गांधी पहुंचते हैं कहाँ? रायपुर। ठीक है, उसी शाम को जिस दिन ये 22 नवंबर को आ रहे हैं, 22 नवंबर की शाम को कहाँ पहुंच रहे हैं ये? तो 22 नवंबर की शाम को जो महात्मा गांधी हैं दुर्ग पहुंच रहे हैं। दुर्ग रेलवे स्टेशन में इनका स्वागत किया गया और स्वागत के उपरांत इनका भाषण कार्यक्रम कहाँ पर हुआ? तो दुर्ग के गांधी चौक में। फिर दुर्ग से कुम्हारी होते हुए महात्मा गांधी कहाँ आ रहे हैं? रायपुर। रायपुर आने का इनका समय क्या? तो रायपुर आने का इनका समय है 22 नवंबर। ठीक है, कब? 22 नवंबर 1933। ठीक है, इनका स्वागत आमानाका चौक के अंतर्गत क्या किया गया? महात्मा गांधी जी का स्वागत किया गया। ठीक है, वर्तमान सरस्वती नगर के समीप आमानाका चौक पर क्या किया गया? तो महात्मा गांधी जी का स्वागत किया गया रायपुर की जनता के द्वारा। अब रायपुर पहुंचते महात्मा गांधी को रात हो जाए रहती है, तो फिर महात्मा गांधी जो है वो अपना भोजन एवं रात्रि विश्राम पंडित रविशंकर शुक्ल के घर में करते हैं। ठीक है, कहाँ करते हैं? तो पंडित रविशंकर शुक्ल के निवास पर गांधी जी क्या करते हैं? अपना भोजन करते हैं और रात्रि विश्राम करते हैं। इसके बाद जो गांधी जी रहते हैं वो 23 नवंबर 1933 को, ठीक है, कब? तो 23 नवंबर 1933 को गांधी जी स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन करते हैं। ठीक, क्या करते हैं? स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन। ठीक, गांधी जी क्या कर रहे हैं? तो गांधी जी स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन करते हैं। कब उद्घाटन करते हैं स्वदेशी प्रदर्शनी का? तो 23 नवंबर 1933 को। ठीक है, स्थान पूछे तो स्थान आप बताएंगे विक्टोरिया गार्डन। ठीक है, कहां पर? तो विक्टोरिया गार्डन। ठीक है, इसी विक्टोरिया गार्डन को आज वर्तमान के अंतर्गत रायपुर में मोती बाग के नाम से जाना जाता है। ठीक, इसी विक्टोरिया गार्डन को आज वर्तमान में हम किस नाम से जानते हैं? तो वर्तमान में हम इसी विक्टोरिया गार्डन को मोती बाग के रूप में जानते हैं। ठीक, 22 तारीख को आए, आमानाका चौक में स्वागत हो गया रायपुर के अंतर्गत, और फिर भोजन एवं रात्रि विश्राम किए कहां पर? तो पंडित रविशंकर शुक्ल के निवास में। जिसके उपरांत 23 नवंबर 1933 को गांधी जी के द्वारा क्या किया गया? तो स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। कहाँ? तो विक्टोरिया गार्डन, वर्तमान का क्या? तो वर्तमान का आपका मोती बाग। वहां पर क्या किया गया? तो गांधी जी के द्वारा स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। क्लियर है, समझ में आ गया? ठीक, इसके उपरांत जो महात्मा गांधी थे ये 24 नवंबर 1933 को, ठीक है, कब? 24 नवंबर 1933 को क्या करते हैं, तो जो गांधी जी रहते हैं ये आम सभा को, ठीक है, जो आम जन की सभा रहती है इसको लारी स्कूल, ठीक है, कौन सी स्कूल, तो लॉरी स्कूल, जिसको वर्तमान में हम सप्रे स्कूल के नाम से जानते हैं, यहां पर क्या किया गया, महात्मा गांधी जी के द्वारा आम सभा को संबोधित किया गया। ठीक है, कहां पर आम सभा को संबोधित किया गया, तो लॉरी स्कूल में आम सभा को संबोधित किया गया। ठीक, इसके उपरांत जो महात्मा गांधी थे उन्होंने रायपुर में ही पंडित सुंदरलाल शर्मा द्वारा निर्मित, शर्मा जी द्वारा निर्मित, शर्मा जी द्वारा निर्मित सत्याग्रह आश्रम, सतनामी आश्रम, अनाथालय का क्या किया इन्होंने, निरीक्षण किया। ठीक है, क्या किया, तो इनका निरीक्षण किया। किसने निरीक्षण किया, तो पंडित सुंदरलाल शर्मा द्वारा निर्मित सत्याग्रह आश्रम, सतनामी आश्रम, अनाथालय का निरीक्षण किया गया। किसके द्वारा, तो महात्मा गांधी जी के द्वारा इन सभी चीजों का क्या किया गया, जो शर्मा जी द्वारा निर्मित है उनका निरीक्षण किया गया। जिसके उपरांत जो महात्मा गांधी थे उन्होंने रायपुर के मौदहापारा में, ठीक है, कहां पर, रायपुर के मौदहापारा में हरिजनों को संबोधित किया। ठीक है, क्या किया, तो हरिजनों को संबोधित किया, हरिजनों को संबोधित किया। ठीक है, कहां पर, तो मौदहापारा में महात्मा गांधी ने हरिजनों को संबोधित किया। इसके बाद फिर पुरानी बस्ती, रायपुर के अंतर्गत जो आपका पुरानी बस्ती है वहां पर महात्मा गांधी जी के द्वारा रामचंद्र मंदिर में, पुरानी बस्ती के रामचंद्र मंदिर में हरिजनों को प्रवेश कराया गया। ठीक है, क्या किया गया, तो हरिजनों को प्रवेश कराया गया।
ठीक है, और जब ये हरिजनों को यहाँ पर प्रवेश कराते हैं महात्मा गांधी, तब उनको पता चलता है, इसी समय उनको सूचना मिलती है कि ये जो मैं अभी मंदिर प्रवेश करवा रहा हूं हरिजनों को, इस कार्य को पंडित सुंदरलाल शर्मा जो हैं वो इनसे पहले ही कर चुके हैं। ठीक है, इसलिए महात्मा गांधी ने, सॉरी, इसलिए हाँ, महात्मा गांधी ने क्या कहा, तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को अपना गुरु कहकर संबोधित किया। ठीक है, क्या कहकर संबोधित किया, तो महात्मा गांधी ने पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को अपना गुरु कहकर संबोधित किया। क्लियर है। दुर्ग आए, दुर्ग से रायपुर। अब रायपुर में क्या कर लिए ये, तो 22 नवंबर को आए, स्वागत हो गया। फिर 23 तारीख को क्या कर रहे हैं, तो स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन कहां पर, विक्टोरिया गार्डन मोतीबाग में। फिर तेईस चौबीस तारीख को क्या कर रहे हैं, आम सभा को संबोधित किया इन्होंने, कहां पर, तो लॉरी स्कूल पर, जिसको आज वर्तमान में किस नाम से जान रहे हैं हम, तो सप्रे स्कूल के नाम से जान रहे हैं। फिर शर्मा जी द्वारा निर्मित सत्याग्रह आश्रम, सतनामी आश्रम और अनाथालय का क्या किया इन्होंने, निरीक्षण किया। जिसके बाद मौधापारा जयस्तंभ चौक के समीप जो है वहां पर इन्होंने क्या किया, तो हरिजनों को संबोधित किया। फिर पुरानी बस्ती के रामचंद्र मंदिर में इन्होंने क्या कराया, तो हरिजनों को प्रवेश दिलाया। जिसके उपरांत इनको क्या सूचना मिलती है यहाँ पर कि ये जो कार्य आप अभी कर रहे हैं इसको तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जो है वो पहले से ही कर चुके हैं। और जब इस बात की जानकारी मिलती महात्मा गांधी को, तो महात्मा गांधी द्वारा जो पंडित सुंदरलाल शर्मा थे उनको क्या कहकर संबोधित किया गया, अपना गुरु कहकर संबोधित किया गया। क्लियर है, रायपुर तक की घटनाएं हो गई। आगे हम देखते हैं धमतरी। रायपुर, अब रायपुर से फिर ये कहां आते हैं, धमतरी। ठीक है, धमतरी कब आते हैं, तो ये आते हैं, धमतरी आने का इनका समय रहता है 25 नवंबर 1933। ठीक है, कौन सा समय रहता है, तो 25 नवंबर 1933। धमतरी के अंतर्गत इनका स्वागत वहीं होता है जहां कहां हुआ था, पहली बार हुआ था। तो कहां, तो मकई बंद चौक में। ठीक है, कहां पर, तो मकई बंद चौक में क्या होता है, तो महात्मा गांधी जी का स्वागत होता है। इसके उपरांत महात्मा गांधी जी का जो भाषण कार्यक्रम आयोजित किया गया रहता है वो इस बार दाजी मराठी कन्या शाला में, दाजी मराठी कन्या शाला में क्या किया गया रहता है, तो महात्मा गांधी जी का भाषण कार्यक्रम आयोजित किया गया रहता है। अब बताएं मुझे कि पहली बार जब आए थे महात्मा गांधी जी, तब छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो धमतरी था उसमें कहां पर महात्मा गांधी का भाषण कार्यक्रम आयोजित किया गया था, कहां पर महात्मा गांधी का भाषण कार्यक्रम आयोजित हुआ था, जल्दी बताएं। पहली बार में, पहली बार जब आए थे तब वो कहां पर भाषण दिए थे, जल्दी बताएं आप।
बता दिया आपने आंसर, जल्दी बताएं। ठीक, फिर जो महात्मा गांधी थे इन्होंने बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के निवास पर, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के निवास पर हरिजनों को संबोधित किया। इन्होंने हरिजनों को संबोधित किया। ठीक, कहां पर हरिजनों को संबोधित किया? तो बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के निवास पर इन्होंने क्या किया? तो हरिजनों को संबोधित किया। जिसके उपरांत नारायण राव मेघावाले ने, ठीक है, किसने? तो नारायण राव मेघावाले ने हरिजन फंड हेतु, हरिजन फंड हेतु 501 रुपए क्या किए? तो 501 रुपए महात्मा गांधी को भेंट किया। ठीक है, क्या किया? तो 501 रुपए महात्मा गांधी को भेंट किया गया। किसके द्वारा? तो नारायण राव मेघावाले के द्वारा। अब पिछली बार क्यों भेंट किया गया था? जब पहली बार आए थे वो, तो पिछली बार क्यों किया गया था, किसके द्वारा किया गया था और कितना किया गया था, जल्दी बताएं आप आंसर। ठीक, फिर अब धमतरी से ये 25 तारीख को ही निकलते रहते हैं। तब 25 तारीख को जब ये निकलते रहते हैं तो फिर से कहाँ के लिए निकल रहे हैं? तो ये निकलते रहते हैं रायपुर। ठीक, और रायपुर से होते हुए इनको जाना रहता है कहाँ? तो बिलासपुर। तब रायपुर जाने से पहले जो महात्मा गांधी हैं वो कहाँ? तो राजिम में रुक कर, ठीक है, कहाँ पर? राजिम में रुक कर ये आम सभा को संबोधित करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं ये? आम सभा को संबोधित करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं? तो आम सभा को संबोधित करते हैं। कहां पर आम सभा को संबोधित करते हैं? तो राजिम में रुक कर आम सभा को क्या करते हैं ये? संबोधित करते हैं। जहां पर राजिम के अंतर्गत अनेक लोगों ने इनको क्या किया था? तो हरिजन उत्थान हेतु फंड दिए थे। ठीक, इसके बाद जो महात्मा गांधी थे वो रायपुर, और रायपुर से होते हुए फिर 25 तारीख को ये कहाँ निकल जाते हैं? तो रायपुर से होने के बाद 25 तारीख को ये बिलासपुर चले जाते हैं। ठीक, कहाँ चले जाते हैं? तो बिलासपुर चले जाते हैं। बिलासपुर जाने का समय क्या? तो समय आप बताएंगे 25 नवंबर 1933 को क्या पहुंच जाते हैं ये? तो महात्मा गांधी 25 नवंबर 1933 को बिलासपुर पहुंच जाते हैं। क्लियर है? इसके बाद जब ये बिलासपुर पहुंचते हैं तो बिलासपुर में महात्मा गांधी का स्वागत, ठीक है, महात्मा गांधी का जो स्वागत है वो होता है कहाँ, तो जरहा भाठा चौक में, ठीक है, कहाँ पर होता है, जरहा भाठा चौक में। कौन स्वागत करते हैं, तो बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल जी के द्वारा क्या किया जाता है, बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल जी के द्वारा जरहा भाठा चौक में इनका स्वागत किया जाता है। फिर वही भोजन एवं रात्रि विश्राम का जो इनका कार्यक्रम रहता है रायपुर के बिलासपुर के अंतर्गत, वो कुंज बिहारी अग्निहोत्री के घर में रहता है, ठीक है, कहां पर रहता है, कुंज बिहारी अग्निहोत्री के निवास पर क्या रहता है, तो महात्मा गांधी जी के भोजन एवं रात्रि विश्राम की व्यवस्था की जाए रहती है। जिसके बाद क्या होता है, तो महात्मा गांधी जो रहते हैं वो दूसरे दिन, ठीक है, कौन से दिन, तो दूसरे दिन बिलासपुर में कब, तो 26 नवंबर 1933 को क्या करते हैं ये, तो बिलासपुर के गांधी चौक में, बिलासपुर के गांधी चौक में भाषण देते हैं, ठीक है, मतलब पहले भाषण देते हैं और भाषण देने के उपरांत ही इसी चौक का नाम बिलासपुर के अंतर्गत क्या कर दिया जाता है, गांधी चौक कर दिया जाता है। और गांधी चौक को आज आप वर्तमान में किस लिए जानते हैं, तो cgpsc के गढ़ के रूप में, cgpsc के हब के रूप में जानते हैं, ठीक है, यही चौक है, ठीक है, कौन सा चौक आपका, तो गांधी चौक, ठीक है। और फिर यहाँ क्या करते हैं, ये भाषण देते हैं और भाषण देने के उपरांत भारी मात्रा में या बड़ी संख्या में हरिजन फंड हेतु यहाँ पर गांधी जी को दान प्राप्त होता है। हरिजन फंड हेतु गांधी जी को दान प्राप्त होता है, ठीक है, क्या होता है, तो गांधी जी को दान प्राप्त होता है, ठीक है, बड़ी संख्या में गांधी जी को हरिजन फंड हेतु क्या होता है, तो दान प्राप्त होता है। इसके उपरांत जो गांधी जी रहते हैं वो बिलासपुर, और बिलासपुर से फिर भाटापारा, भाटापारा में फिर ये क्या करते हैं, तो जनसभा को संबोधित करते हैं।
ठीक है, और इसके बाद भाटापारा से ये फिर रायपुर आते हैं और रायपुर से रेल के माध्यम से ये गोंदिया के लिए क्या करते हैं, प्रस्थान करते हैं। ठीक है, किसके लिए प्रस्थान करते हैं, तो गोंदिया के लिए ये क्या करते हैं, प्रस्थान करते हैं। यहाँ से गोंदिया के लिए जाते हैं और फिर गोंदिया से आगे ये कहाँ चले जाते हैं महात्मा गांधी, तो गोंदिया से फिर आगे महात्मा गांधी बालाघाट के लिए रवाना हो जाते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया यहाँ तक? कितना चीजें देखना है आपको, पढ़िए। महात्मा गांधी की द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा, समय क्या, तो 22 से 28 नवंबर 1933। उद्देश्य क्या, हरिजन उत्थान। पहली बार का उद्देश्य क्या था, तो कंडेल नहर सत्याग्रह में भाग लेना और असहयोग आंदोलन हेतु सहयोग प्राप्त करना। ठीक है, और साथ ही इसमें कौन है, मीराबेन, महादेव देसाई, ठक्कर बापा, जमुनालाल बजाज। वहां पर कौन कौन साथी थे पहली बार में, तो पहली बार में हमने देखा था कि इनके साथ में मौलाना शौकत अली आए थे और साथ ही इनको लेने कौन गए थे, तो इनको लेने के लिए गए थे पंडित सुंदरलाल शर्मा। तो सुंदरलाल शर्मा भी क्या होते हैं, पहली बार में महात्मा गांधी के साथ ही कहाँ आते हैं, छत्तीसगढ़ आते हैं। फिर क्या देख रहे हैं आप, सारथी हजारीलाल जैन यहाँ भी थे, वहां भी थे। ठीक है, यात्रा आगमन कहाँ से हो रहा है, नागपुर से, और रवाना कहाँ के लिए हुए, गोंदिया के। पहली बार कहाँ से आए थे, तो पहली बार में ये कलकत्ता से आए थे और कहाँ गए थे, तो नागपुर गए थे। इस बार नागपुर से आए, फिर नागपुर से आने के बाद कहाँ के लिए रवाना हुए, तो गोंदिया के लिए, और गोंदिया से होते हुए फिर आगे कहाँ चले गए, बालाघाट। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत कहाँ कहाँ की यात्रा किया, तो दुर्ग, दुर्ग से रायपुर, रायपुर से धमतरी, धमतरी से फिर रायपुर आने के समय राजिम में रुके और राजिम के बाद फिर ये रायपुर आए, रायपुर से डायरेक्ट फिर बिलासपुर चले जाते हैं और बिलासपुर से फिर भाटापारा होते हुए फिर कहाँ आते हैं, रायपुर, और रायपुर से फिर रेल के माध्यम से कहाँ निकल जाते हैं, तो रायपुर से रेल के माध्यम से ये चले जाते हैं कहाँ, गोंदिया। फिर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत क्या क्या किया इन्होंने, सबसे पहले आए कहाँ पर, तो दुर्ग में। उस समय कहाँ आए थे, तो रायपुर में आए थे। ठीक है, दुर्ग में कब पहुंचे, तो 22 नवंबर 1933 शाम 6 बजे करीब क्या होते हैं, दुर्ग पहुंचते हैं। दुर्ग में स्वागत होता है इनका रेलवे स्टेशन में। फिर भाषण कहाँ पर, तो गांधी चौक में। फिर कुम्हारी होते हुए महात्मा गांधी कहाँ पहुंचे, रायपुर। रायपुर के अंतर्गत 22 नवंबर को ही आमानाका चौक में क्या किया गया, तो महात्मा गांधी जी का स्वागत किया गया। जिसके उपरांत महात्मा गांधी का भोजन एवं रात्रि विश्राम की व्यवस्था कहां पर रखी गई, तो पंडित रविशंकर शुक्ल के निवास पर रखी गई। फिर 23 नवंबर 1933 को क्या किया जाता है महात्मा गांधी के द्वारा, स्वदेशी प्रदर्शनी का उद्घाटन। कहां पर, तो विक्टोरिया गार्डन। वर्तमान में विक्टोरिया गार्डन को हम लोग किस नाम से जान रहे हैं, तो मोती बाग के नाम से जानते हैं। फिर 24 नवंबर 1933 को महात्मा गांधी ने क्या किया, तो एक आम सभा को संबोधित किया रायपुर के अंतर्गत, कहां, तो लॉरी स्कूल में। इस लॉरी स्कूल को वर्तमान में हम किस नाम से जान रहे हैं, तो सप्रे स्कूल के नाम से जानते हैं। फिर शर्मा जी द्वारा निर्मित सत्याग्रह आश्रम, सतनामी आश्रम एवं अनाथालय का क्या किया इन्होंने, निरीक्षण किया। फिर मौधापारा में हरिजनों को संबोधित किया और संबोधित करने के उपरांत पुरानी बस्ती के रामचंद्र मंदिर में क्या कराया जाता है, तो हरिजनों को प्रवेश कराया गया। इसी समय उनको क्या जानकारी मिलती है कि यह कार्य पंडित सुंदरलाल शर्मा जो हैं ये इनसे पहले कर चुके हैं, इसलिए महात्मा गांधी पंडित सुंदरलाल शर्मा को इस क्षेत्र के अंतर्गत क्या कहते हैं, अपना गुरु कहकर संबोधित करते हैं। फिर हम क्या देखें, ये गए धमतरी। धमतरी कब पहुंचे? 25 नवंबर 1933 को स्वागत मकई बंद चौक में। उस समय भी हमने देखा था पहले वाले में कि मकई बंद चौक में ही क्या हुआ था, इनका स्वागत हुआ था। फिर भाषण दाजी मराठी कन्याशाला, उस समय कहा तो जानी हुसैन का बाड़ा, जहां पर 1500 लोग उपस्थित थे। भीड़ अधिक होने के कारण महात्मा गांधी को गुरूर के कच्चा व्यापारी उमर सेठ मिर्जा क्या करते हैं, पहली बार वाले जब यात्रा में आए थे तब अपने कंधे पर बैठाकर भाषण स्थल तक या मंच तक लेकर गए थे कौन, तो उमर सेठ। फिर हमने देखा बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के निवास पर इन्होंने क्या किया, तो हरिजनों को संबोधित किया और संबोधन पश्चात नारायण राव मेघवाले ने हरिजन फंड हेतु 501 रुपए क्या किए थे, महात्मा गांधी को भेंट किए थे। पहली बार में तिलक स्वराज्य फंड हेतु भेंट किया गया था, किसके द्वारा किया गया था जल्दी बताएं आप, किसके द्वारा तिलक स्वराज्य फंड हेतु महात्मा गांधी को भेंट किया गया था धमतरी में। ठीक, फिर हम देखें कि कहाँ राजिम, तो राजिम में आम सभा को संबोधित करते हैं जाने के समय में, जहां पर उनको हरिजन फंड के हेतु बहुत राशि प्राप्त होती है राजिम के अंतर्गत भी। ठीक, हमने उस समय देखा था कि वो कहां पर रुके थे, कुरुद में रुके थे। फिर ये कहां पर आए, रायपुर, और रायपुर से सीधा कहां चले जाते हैं, फिर बिलासपुर चले जाते हैं। अब बिलासपुर जब ये जाते हैं तो बिलासपुर कब पहुंच गए, 25 तारीख को ही कहां पहुंच गए, बिलासपुर, जहां पर जरहा भाटा चौक में बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल जी ने क्या किया, महात्मा गांधी जी का स्वागत किया। इसके उपरांत महात्मा गांधी के भोजन एवं रात्रि विश्राम की व्यवस्था कहां पर रखी गई, तो कुंज बिहारी अग्निहोत्री के निवास पर रखी गई। फिर 26 नवंबर 1933 को गांधी चौक में क्या देते हैं, महात्मा गांधी भाषण देते हैं। इवन मतलब भाषण देने के उपरांत ही उस जगह का नाम क्या पड़ता है, गांधी चौक पड़ता है, जहां पर भारी मात्रा में हरिजन फंड हेतु क्या होता है, तो महात्मा गांधी को भेंट प्राप्त होता है या दान प्राप्त होता है। फिर भाटापारा होते हुए वो कहाँ आते हैं, रायपुर, और रायपुर से रेल के माध्यम से कहाँ चले जाते हैं, तो गोंदिया के लिए प्रस्थान कर जाते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आने का उद्देश्य, दूसरी बार आने का उद्देश्य, तो मैंने अभी बताया आपको क्या है दूसरी बार आने का उद्देश्य। तो दूसरी बार आने का उद्देश्य है अछूतोद्धार। ठीक है, क्या है अछूतोद्धार या हरिजन उत्थान। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन, 1933 में महात्मा गांधी जी को भाषण देने के लिए आमंत्रित करने वाले राजकुमार कॉलेज के प्राचार्य थे। ठीक है, जब रायपुर वो आए थे तो राजकुमार कॉलेज के कौन से प्राचार्य ने महात्मा गांधी को भाषण देने के लिए आमंत्रित किया था? Smith Pierce, T A Scott, H M Lowry, L S Carey. किसने महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था? तो स्मिथ पियर्स ने महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था भाषण देने के लिए।
अगला, मध्य प्रांत में जुलाई 1937 में गठित खरे मंत्रिमंडल में पंडित रविशंकर शुक्ल को निम्नलिखित में से कौन सा विभाग दिया गया था? जल्दी बताएं आप, पंडित रविशंकर शुक्ल को कौन सा विभाग दिया गया था? लगा लिया आंसर आपने? लगा तो लिया ही होगा, आप सबको तो ये पता ही है, है ना। देखिए सुनिए, थोड़ा सा बैकग्राउंड स्टोरी सुनिए। होता क्या है कि 1935 का एक अधिनियम आता है। जब आप भारतीय संविधान देखेंगे तो उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जब देखेंगे भारतीय संविधान का, तो उसमें आप पढ़ेंगे क्या, तो भारत शासन अधिनियम 1935। इस भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत क्या किया जाता है, तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत जो बरार प्रांत रहता है उसको क्या किया जाता है, मध्य प्रांत में सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, बरार प्रांत को मध्य प्रांत में क्या किया जाता है, सम्मिलित किया जाता है। और जब बरार एवं मध्य प्रांत एक हो जाते हैं, उसके उपरांत 1937 में मध्य प्रांत एवं बरार में क्या होता है, तो प्रांतीय विधानसभा का चुनाव होता है। इस समय मध्य प्रांत के अंतर्गत टोटल 11 प्रांत आते थे, मतलब 11 जगहों पर विधान परिषद विधानसभा के चुनाव हुए, जिसमें इन 11 प्रांतों में से 6 प्रांतों में क्या होते हैं, कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त होता है। ठीक है, क्या होता है, तो कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त होता है। एवं 8 प्रांतों के अंतर्गत क्या होता है, तो 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है। ठीक है, कितने प्रांतों में, तो 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है। इसमें मुख्य रूप से इस चुनाव में रायपुर से पंडित रविशंकर शुक्ल, पंडित रविशंकर शुक्ल, दुर्ग से घनश्याम सिंह गुप्त, दुर्ग से घनश्याम सिंह गुप्त और बिलासपुर से ई राघवेंद्र राव जो रहते हैं वो क्या होते हैं, निर्वाचित होते हैं। ठीक है, ई राघवेंद्र राव क्या होते हैं, तो निर्वाचित होते हैं। ई राघवेंद्र राव क्या होते हैं इसमें, तो निर्वाचित होते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया कौन कौन, तो रायपुर से पंडित रविशंकर शुक्ल, दुर्ग से घनश्याम सिंह गुप्त और बिलासपुर से ई राघवेंद्र राव क्या होते हैं, निर्वाचित होते हैं। ठीक है, जिसके उपरांत 14 जुलाई 1937 को क्या किया जाता है, मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है। ठीक, कब, तो 14 जुलाई 1937 को क्या होता है, मंत्रिमंडल का गठन होता है। ठीक है, क्या होता है, मंत्रिमंडल का गठन होता है। ठीक है, क्या होता है, मंत्रिमंडल का गठन। अब ये जो मंत्रिमंडल का गठन होता है इसमें मुख्यमंत्री नारायण भास्कर खरे, ठीक है, मुख्यमंत्री कौन रहते हैं, नारायण भास्कर खरे।
शिक्षा मंत्री, शिक्षा मंत्री रहते हैं इसमें पंडित रविशंकर शुक्ल, पंडित रविशंकर शुक्ल क्या रहते हैं? शिक्षा मंत्री रहते हैं। विधानसभा अध्यक्ष, ठीक, कौन? तो विधानसभा अध्यक्ष रहते हैं कौन? तो घनश्याम सिंह गुप्त जी क्या रहते हैं इसमें? विधानसभा अध्यक्ष रहते हैं, ठीक, कौन? तो पंडित सॉरी घनश्याम सिंह गुप्त जी क्या रहते हैं? तो विधानसभा अध्यक्ष रहते हैं। इसके अलावा वित्त मंत्री, वित्त मंत्री, वित्त मंत्री डी के मेहता जी क्या रहते हैं? तो डी के मेहता जी वित्त मंत्री रहते हैं। कब? तो खरे मंत्रिमंडल में, ठीक है, क्या रहते हैं? डी के मेहता जी वित्त मंत्री रहते हैं। और इसके अलावा एक आपको ध्यान रखना है, राजस्व मंत्री, रेवेन्यू मिनिस्टर जो रहते हैं वो रहते हैं पुरुषोत्तम बलवंत गोले, पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम बलवंत, पुरुषोत्तम बलवंत गोले क्या रहते हैं इसमें? राजस्व मंत्री रहते हैं, ठीक है। इसी समय शिक्षा मंत्री के पद पर रहते हुए जो पंडित रविशंकर शुक्ल थे उनके द्वारा विद्या मंदिर योजना शुरू की गई थी, ठीक है। क्या किया गया था? तो पंडित रविशंकर शुक्ल जी के द्वारा क्या किया गया था? तो विद्या मंदिर योजना शुरू की गई थी, जिसका मुख्य उद्देश्य मध्य प्रांत में अशिक्षा की समाप्ति तथा शिक्षा को क्या करना था? स्वावलंबन प्रदान करना था। क्लियर है? इसके बाद होता क्या है कि 29 जुलाई 1938 को, ठीक, कब? 29 जुलाई, 29 जुलाई 1938 को क्या होता है, दल में नीतिगत मतभेद के कारण जो खरे जी रहते हैं मुख्यमंत्री, वो क्या दे देते हैं? इस्तीफा दे देते हैं, ठीक है, क्या दे देते हैं? तो खरे जी इस्तीफा दे देते हैं, जिसके उपरांत, ठीक है, किसके उपरांत? तो खरे जी के इस्तीफा के उपरांत 29 जुलाई 1938 को नवीन मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है, जिसमें अब मुख्यमंत्री, ठीक है, 29 जुलाई 1938 को क्या हुआ? तो नवीन मंत्रिमंडल का गठन हुआ, मतलब नए मंत्रिमंडल का गठन, जिसमें अब मुख्यमंत्री कौन बने? तो इसमें अब मुख्यमंत्री बनते हैं कौन? तो आपके पंडित रविशंकर शुक्ल जी।
पंडित रविशंकर शुक्ल क्या बनते हैं इसमें? तो मुख्यमंत्री बनते हैं। पहली बार में मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो पहली बार में मुख्यमंत्री तो नारायण भास्कर खरे जी बने थे, ठीक है। कौन बने थे? नारायण भास्कर खरे जी बने थे, ठीक है। और इस बार कौन बन गए? तो पंडित रविशंकर शुक्ल। और इसमें जो पंडित रविशंकर शुक्ल का मंत्रिमंडल गठित हुआ, इसमें गवर्नर थे ई राघवेंद्र राव, ई राघवेंद्र राव और विधानसभा अध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष ये घनश्याम सिंह गुप्त जी ही थे। घनश्याम सिंह गुप्त जी ही क्या थे? तो इसमें विधानसभा अध्यक्ष थे। क्लियर है, समझ में आ गया? अब तो क्वेश्चन आंसर आराम से बन जाएगा, पहले ही बना लिया होगा आपने कि पंडित रविशंकर शुक्ल को कौन सा विभाग दिया गया था खरे मंत्रिमंडल के अंतर्गत, ठीक है, एक्सप्रेसली मेंशन किया गया ना, कौन सा मंत्रिमंडल? तो खरे मंत्रिमंडल। अब वो डेट आप याद रखना, ठीक है, कि कब खरे मंत्रिमंडल का गठन किया गया, फिर कब वो क्या होते हैं, इस्तीफा दे देते हैं, इस्तीफा देने के बाद फिर नए मंत्रिमंडल का गठन किया गया, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन अपना। अगला क्वेश्चन, 1938 में खैरागढ़ में कौन से दल का गठन हुआ था? प्रखर पहरी, चैनी मैनी दल, जागृत दल, सेवा दल। किस दल का गठन हुआ था, कहां पर? तो 1938 के अंतर्गत खैरागढ़ में किस दल का गठन हुआ था, जल्दी बताएं आप। तो 1938 के अंतर्गत खैरागढ़ में सेवा दल का गठन हुआ था, जिसके संस्थापक थे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ठीक है। संस्थापक कौन? तो पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी क्या रहते हैं? तो इस सेवा दल के संस्थापक रहते हैं और इस सेवा दल के संस्थापक में उनके सहयोगी, ठीक है, किनके सहयोगी? तो पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी के सहयोगी रहते हैं कौन? तो सुखराम। एक व्यक्ति का नाम आता है इनके सहयोगी के रूप में, जिसका नाम है क्या? सुख राम जी क्या रहते हैं? इसके सहयोगी रहते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, 1939 में त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन में किस राजा ने बावन हाथियों में बावन हाथियों पर लाद कर रसद एवं अन्य सामग्री भिजवाई थी? किस राजा ने बावन हाथियों में लाद कर रसद एवं अन्य सामग्री भिजवाई थी? रामानुज शरण सिंह देव, एस एस सिंह देव, अंबिकेश्वर शरण सिंह देव, चंडिकेश्वर शरण सिंह देव। तो किसने बावन हाथियों में लादकर त्रिपुरी अधिवेशन में क्या किया था? तो रसद एवं अन्य सामग्री भिजवाई थी। तो रामानुज शरण सिंह देव के द्वारा क्या किया गया था? बावन हाथियों में लाद कर रसद एवं अन्य सामग्री भिजवाई गई थी। अब त्रिपुरी अधिवेशन को आप किस रूप में जानते हैं? त्रिपुरी अधिवेशन में जाने से पहले ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, ये एक बार आ चुका है पीएससी के अंतर्गत, और उसमें इसमें क्या दे दिया गया था कि संबलपुर के किस राजा ने क्या किया था, तो बावन हाथियों में लाद कर रसद सामग्री भिजवाई थी, ऐसा पूछ दिया था। इसलिए क्वेश्चन क्या हो गया था आपका, विलोपित हो गया था, क्योंकि रामानुज शरण सिंह देव कहाँ के रहते हैं, तो ये सरगुजा रियासत के रहते हैं। ठीक, कौन सी रियासत के रहते हैं? सरगुजा रियासत के रहते हैं। और उनके द्वारा क्या किया रहता है, तो बावन हाथियों पर लाद कर रसद सामग्री भिजवाई गई रहती है। क्लियर है, समझ में आ गया? त्रिपुरी अधिवेशन को आप क्यों जानते हैं? तो त्रिपुरी अधिवेशन को जानते हैं आप किस लिए, तो ये अध्यक्ष पद के विवाद के लिए। आपको पता होगा कि त्रिपुरी अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बनते हैं, तो सुभाष चंद्र बोस जी क्या बनते हैं, त्रिपुरी अधिवेशन के अध्यक्ष बनते हैं। किसको हराकर बनते हैं, तो ये जो रहते हैं ये गांधी जी के प्रतिनिधि पट्टाभी सीतारमैया को हराकर क्या बनते हैं, तो अध्यक्ष बनते हैं। ठीक है, अब गांधी जी किसको खड़े किए रहते हैं, पट्टाभी सीतारमैया खड़े किए रहते हैं, और पर्सनली जाकर कन्विंसिंग भी करते हैं सबके पास कि भाई किसको वोट देना है, पट्टाभी को वोट देना है, पट्टाभी की जीत मेरी जीत, पट्टाभी की हार मेरी हार। सबको जाकर पर्सनली कन्विंस करते हैं कि क्या करना है, पट्टाभी को ही वोट देना है, बोस को वोट नहीं देना है। लेकिन सब के सब क्या करते हैं, बोस जी को ही वोट देते हैं। पट्टाभी की क्या होती है यहाँ पर, बुरी तरह से हार होती है। और जब पट्टाभी की बुरी तरह हार होती है तब गांधी जी बोलते हैं पट्टाभी की हार मेरी हार है। हार गए हार गया भाई, अब पट्टाभी हारे चाहे आप हारो, हार तो गए हो आप। सुभाष चंद्र बोस जी तो सुभाष चंद्र बोस जी हैं, है ना, उनके समक्ष कौन टिक सकता है, कोई नहीं टिक सकता। तो पट्टाभी की हार मेरी हार है बोलकर क्या होते हैं, गांधी जी रिसा जाते हैं भाई, ठीक है, क्या होता है, रिसा जाते हैं और मुंह फुला लेते और मुंह फुला के खाए पियल छोड़ देते। तो सुभाष चंद्र बोस बोलते, ए बापू ते मत मुंह फुला, मैं जाता हूँ भाई, मैं इस्तीफा दे देता हूँ, ते पट्टाभी ला आराम से का कर लेते हैं, तो आराम से अध्यक्ष बना ले, फालतू में मुंह फुलाए वाले काम मत कर, अध्यक्ष पद से मुला कोई मतलब नहीं है, ए ले धर, ठीक है, इस्तीफा दे देते कौन, तो सुभाष चंद्र बोस। इसके उपरांत जो सुभाष चंद्र बोस रहते हैं, यहाँ पर इस्तीफा देने के उपरांत फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करेंगे। आगे आप भारतीय इतिहास में उसको पढ़े भी होंगे, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करते हैं। साथ ही त्रिपुरी अधिवेशन को आप और किस लिए जानते हैं, तो इस त्रिपुरी अधिवेशन में पंडित सुंदरलाल शर्मा के द्वारा क्या किया गया था, तो छत्तीसगढ़ पृथक राज्य की मांग भी की गई थी, ठीक है, क्या की गई थी, तो पंडित सुंदरलाल शर्मा के द्वारा यहाँ पर पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की मांग की गई थी उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में। क्लियर है। अगला, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में किन रियासतों और जमींदारों में स्टेट कांग्रेस के तत्वाधान में 1938-30, इसको उनचालीस कर लीजिएगा भाई, ठीक है, 1938-39 में जंगल सत्याग्रह हुए थे, छुई खदान, कवर्धा, बदराटोला, राजनांदगांव, कांकेर। तो स्टेट कांग्रेस के तत्वाधान में जो उन्नीस सौ अड़तीस उनचालीस के समय छुई खदान और बदरा टोला, यहाँ पर क्या हुआ था? तो स्टेट कांग्रेस के तत्वाधान में क्या किया गया था? तो जंगल सत्याग्रह हुआ था। ठीक है, कहाँ कहाँ पर? तो छुई खदान और बदरा टोला, एक एवं तीन। आंसर क्या होगा आपका? सी इसका आंसर होगा। आप मुझे बताएं छुई खदान जंगल सत्याग्रह नेतृत्वकर्ता कौन थे, बदरा टोला जंगल सत्याग्रह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? होमवर्क है आपके लिए। ठीक है, अभी जान रहे हो तो तुरंत बताओ, नहीं जान रहे हो तो बाद में बताना, लेकिन बताना जरूर। ठीक है, इसके बारे में जो स्टोरी है वो भी आप मुझे बताएंगे। थोड़ा सुनना चाह रहा हूं मैं आपसे, मैं बहुत बोल रहा हूं, है ना, रोज आपके लिए बोल रहा हूं, तो एक दिन क्या चाहूंगा मैं, आप मुझे थोड़ा सा सुना दें। ठीक, तो क्या क्या इसकी स्टोरी थी उसको एक मेंस आंसर राइटिंग फॉर्म में क्या करें, आप मुझे लिख कर कमेंट बॉक्स में शो करें। ठीक है, किसका? छुई खदान जंगल सत्याग्रह और बदरा टोला जंगल सत्याग्रह। ठीक है, अगला बोल रहा है इस राज्य में राजनीतिक संगठन स्टेट कांग्रेस सर्वप्रथम कब स्थापित हुआ? ठीक है, स्टेट कांग्रेस कब स्थापित हुआ था बताएं आप। 1938 में हुआ था, 22 में हुआ था, 30 में हुआ था कि 40 में हुआ था? स्टेट कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? जल्दी आप अपना आंसर दें। लगा लिया आंसर आपने? ठीक, तो क्या है इसका आंसर? 1938, 22, 30, 40। तो इसका आंसर है 1938। 1938 में छुई खदान में स्टेट कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ठीक है, कहां पर? तो छुई खदान में स्टेट कांग्रेस की स्थापना हुई थी। क्लियर है? अगला, द्वितीय महायुद्ध के काल में छत्तीसगढ़ के कौन वायसराय समिति का कार्यकारिणी के सदस्य थे? ठीक है, वायसराय समिति के कार्यकारिणी के सदस्य थे। तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय जो ई राघवेंद्र राव थे वो क्या थे? वायसराय कार्यकारिणी के सदस्य थे। ठीक है, कौन? तो ई राघवेंद्र राव द्वितीय विश्व युद्ध के समय वायसराय कार्यकारिणी के सदस्य थे। अभी जस्ट हमने क्या देखा था? चुनाव देखा था 1937 वाला, जिसमें एक बार क्या हुआ, खरे जी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल का गठित गठन हुआ, जिसमें खरे जी क्या थे? मुख्यमंत्री। शिक्षा मंत्री कौन? पंडित रविशंकर शुक्ल। विधानसभा अध्यक्ष कौन? तो विधानसभा अध्यक्ष थे आपके घनश्याम सिंह गुप्त। ठीक, वित्त मंत्री कौन? डी के मेहता। राजस्व मंत्री कौन? पुरुषोत्तम बलवंत गोले। फिर क्या होता है, खरे जी द्वारा इस्तीफा दे दिया जाता है। क्यों? क्योंकि दल में नीतिगत मतभेद थे, जिसके कारण वो इस्तीफा दे दिए। उसके बाद फिर जो मंत्रिमंडल गठित हुआ उसमें पंडित रविशंकर शुक्ल क्या बन गए? मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री बनने के बाद फिर क्या किया जाता है, तो उस समय फिर गवर्नर किसको बनाया जाता है? ई राघवेंद्र राय को। और विधानसभा अध्यक्ष कौन रहते हैं? तो घनश्याम सिंह गुप्त जी ही रहते हैं। ठीक है, ये दूसरी बार मंत्रिमंडल गठित हुआ। फिर जब उन्नीस सौ उनचालीस से द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो जाता है तो उस द्वितीय विश्व युद्ध में जो अंग्रेजी शासन रहती है वो बिना विधानमंडल के सहमति के ही भारतीयों को क्या करती है, युद्ध में शामिल कर देती है। और भारतीयों को जब बिना भारतीयों के अनुमति के युद्ध में शामिल कर दिया जाता है तो ये जो मंत्रिमंडल रहते हैं, कांग्रेस मंत्रिमंडल जो रहता है, वो क्या कर देते हैं, इस्तीफा दे देते हैं पूर्ण रूप से, ठीक है, मतलब चुनाव का बहिष्कार कर दिए। जब आप हमको चुने हो यहाँ पर, तो चुने हो तो हमारे क्या होने चाहिए, हमारे पास वो सारे अधिकार होने चाहिए। आप हमसे बिना पूछे क्या नहीं कर सकते, हमारे लोगों को युद्ध में शामिल नहीं कर सकते। इस कारण क्या कर दिया गया, तो इस मंत्रिमंडल के द्वारा त्याग पत्र दे दिया गया था। अगला क्वेश्चन, व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से किसने इस राज्य में इसका प्रारंभ किया था? ठीक है, निम्नलिखित में से किसने इस राज्य में इसका प्रारंभ किया था? मौलाना अब्दुल रऊफ ने, यति यतन लाल ने, लक्ष्मी नारायण दास ने और पंडित रविशंकर शुक्ल ने। किसने इस राज्य में इसका प्रारंभ किया था? जल्दी बताएं आप, किसने इस राज्य में इसका प्रारंभ किया था? लगा लिया आंसर आपने? थोड़ा पढ़ लें व्यक्तिगत सत्याग्रह के बारे में, देखते हैं। हेडिंग डालेंगे आप, व्यक्तिगत सत्याग्रह एवं छत्तीसगढ़। व्यक्तिगत सत्याग्रह एवं छत्तीसगढ़, ठीक। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह का जो समय है कब शुरू हुआ, तो व्यक्तिगत सत्याग्रह आपका अक्टूबर 1940 में क्या हुआ, शुरू हुआ, ठीक है। क्या हुआ, अक्टूबर 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू हुआ, ठीक। इस व्यक्तिगत सत्याग्रह के नेतृत्वकर्ता कौन, तो महात्मा गांधी, ठीक है। कौन थे, तो महात्मा गांधी थे। अब महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह हेतु क्या किया, कुछ लोगों को अनुमति दिया, ठीक। इसमें प्रथम सत्याग्रही, व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंतर्गत प्रथम सत्याग्रही थे आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। कौन थे, विनोबा विनोबा भावे क्या थे, प्रथम सत्याग्रही थे। इसमें व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंतर्गत द्वितीय सत्याग्रही थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी क्या थे, द्वितीय सत्याग्रही थे। और इस व्यक्तिगत सत्याग्रह के तृतीय सत्याग्रही कौन थे, तो ब्रह्मदेव क्या थे, ब्रह्मदेव या ब्रह्मदत्त इन्हें कहा जाता है। ब्रह्मदत्त क्या थे, तो ये ब्रह्मदत्त इसमें तृतीय सत्याग्रही थे, ठीक है। कौन, ब्रह्मदत्त, देव मत लिखना यार, दत्त कर लेना। ब्रह्मदत्त क्या थे, इसके तृतीय सत्याग्रही थे। अब इसमें होता क्या है कि महात्मा गांधी के द्वारा जो व्यक्तिगत सत्याग्रह है इसके लिए प्रारंभ में 500 स्वतंत्रता सेनानियों को क्या दी जाती है, अनुमति दी जाती है। 500 स्वतंत्रता सेनानियों को 500 स्वतंत्रता सेनानियों को क्या दी गई? अनुमति दी गई। और इन 500 स्वतंत्रता सेनानियों में 50 स्वतंत्रता सेनानी जो थे या 50 जो सत्या सत्याग्रही थे वो रायपुर के थे। ठीक है, कहाँ के थे? तो वो थे रायपुर के। ठीक है, 500 स्वतंत्रता सेनानियों को क्या दिया गया? अनुमति दिया गया, जिसमें से 50 स्वतंत्रता सेनानी कहाँ से थे? रायपुर से थे। इसके उपरांत मई 1941 में और सत्याग्रहियों को अनुमति मिलने के पश्चात और सत्याग्रहियों को अनुमति मिलने के पश्चात अनुमति मिलने के पश्चात, ठीक है, महाकौशल में, ठीक है, कहां पर? तो महाकौशल में 2761 सत्याग्रही हुए, जिसमें से रायपुर से, ठीक है, कहां से? रायपुर से 473 और दुर्ग से 107 सत्याग्रही थे। ठीक है, कितने थे? तो रायपुर से 473 और दुर्ग से 107 सत्याग्रही थे। ठीक है, कितने सत्याग्रही थे? तो 107 सत्याग्रही थे। क्लियर है, समझ में आ गया? ठीक, इसके बाद ये तो हो गया बात कहां के लिए, तो नेशनल लेवल में। अब जैसे कि हम बात करें छत्तीसगढ़ के अंतर्गत, तो छत्तीसगढ़ में कब? तो 27 नवंबर 1940 को पंडित रविशंकर शुक्ल, ठीक है, कौन? तो पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा माना रायपुर से, ठीक है, पंडित रविशंकर शुक्ल द्वारा माना रायपुर में क्या किया गया? तो सत्याग्रह प्रारंभ किया गया, सत्याग्रह प्रारंभ किया गया। ठीक है, कब किया गया? तो पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा 27 नवंबर 1940 को माना रायपुर से क्या किया गया? तो माना रायपुर से सत्याग्रह प्रारंभ किया गया, जिसके उपरांत पंडित रविशंकर शुक्ल को क्या कर लिया जाता है? जिसके उपरांत पंडित रविशंकर शुक्ल को गिरफ्तार किया गया। पंडित रविशंकर शुक्ल को क्या किया गया? गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करके एक साल की सजा सुनाई गई। ठीक है, कितनी सजा सुनाई गई? एक साल की सजा सुनाई गई।
एक साल की सजा सुनाई गई। ठीक है, गिरफ्तार करके पंडित रविशंकर शुक्ल को कितनी सजा सुनाई गई? एक साल की सजा सुनाई गई। क्लियर है, कितने साल की सजा? तो एक साल की सजा सुनाई गई। ठीक, अब हम ये जो पंडित रविशंकर शुक्ल हैं इन्हें छत्तीसगढ़ में व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रथम सत्याग्रही कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? व्यक्तिगत, व्यक्तिगत सत्याग्रह का, व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रथम सत्याग्रही, प्रथम सत्याग्रही कहा जाता है। किन्हें कहा जाता है? तो पंडित रविशंकर शुक्ल को छत्तीसगढ़ में व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रथम सत्याग्रही कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? प्रथम सत्याग्रही कहा जाता है। ठीक, इसके उपरांत 2 अप्रैल 1941 को सत्याग्रहियों का एक दल, ठीक है, क्या? तो सत्याग्रहियों का एक दल दिल्ली की ओर रवाना हुआ। ठीक है, किसकी ओर? तो दिल्ली की ओर रवाना हुआ। ठीक है, अब जब दिल्ली की ओर ये दल रवाना होते रहता है तो इसमें कौन-कौन थे? तो इस दल में छत्तीसगढ़ से कौन? तो रामेश्वर साहू, रामेश्वर साहू, राजा राम साहू, राजा राम साहू, ज्वाला प्रसाद, यदुनंदन प्रसाद, ज्वाला प्रसाद, यदुनंदन प्रसाद, ये क्या थे? प्रमुख सत्याग्रही थे। ठीक है, इन सभी सत्याग्रहियों को, ठीक है, इन सभी सत्याग्रहियों को क्या किया जाता है? तो ललितपुर, ललितपुर उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया जाता है। ठीक है, क्या किया जाता है? ललितपुर उत्तर प्रदेश से इनको गिरफ्तार किया जाता है। और ललितपुर से गिरफ्तार करने के उपरांत इनको कहां पर भेजा जाता है? तो ललितपुर से गिरफ्तार करने के उपरांत इन सभी सत्याग्रहियों को झांसी जेल में बंद किया जाता है। ठीक है, कब बंद किया जाता है? तो 2 अप्रैल 1940 को निकले थे और 8 अगस्त को इनको गिरफ्तार करके कहां पर कैद किया जाता है? तो 8 अगस्त को इनको गिरफ्तार करके, ठीक है, कब गिरफ्तार किया गया? तो 8 अगस्त 1941 को गिरफ्तार करके इनको पहले झांसी जेल में, ठीक, पहले कहां? तो पहले झांसी जेल, झांसी जेल के बाद इनको सागर जेल में स्थानांतरित किया गया, सागर मध्य प्रदेश, और सागर के बाद फिर इनको बिलासपुर जेल छत्तीसगढ़ लाया गया और बिलासपुर जेल से फिर ये जितने भी सत्याग्रही थे वो क्या होते हैं, रिहा होते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? इतना चीज जानना है आपको आराम से। आप इस व्यक्तिगत सत्याग्रह को छत्तीसगढ़ के अंतर्गत 2 नंबर में लिखे, 4 नंबर में लिखे, 8 नंबर में लिखे, ठीक है। आपके पास मोर देन सफिशिएंट कंटेंट यहां पर होंगे, ठीक है। शुरू अगर आपको कहां से करना है तो देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह कब से चालू हो रहा है, तो व्यक्तिगत जो सत्याग्रह है वो आपका अक्टूबर 1940 से चालू हुआ। नेतृत्वकर्ता कौन थे? महात्मा गांधी थे। प्रथम सत्याग्रही कौन? विनोबा भावे। दूसरे कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। तीसरे कौन? ब्रह्मदत्त, ठीक है। प्रारंभ में महात्मा गांधी के द्वारा कितने सत्याग्रहियों को अनुमति दी गई? तो 500 स्वतंत्रता सेनानियों को अनुमति दी गई, जिसमें से 50 स्वतंत्रता सेनानी कौन थे, कहां से थे? तो रायपुर से थे। फिर इसके उपरांत और सत्याग्रहियों को अनुमति मिलने के पश्चात मई 1941 में, ठीक है, कब? मई 1941 में महाकौशल से ही कितने सत्याग्रही हो गए? तो 2761 सत्याग्रही हो गए, जिसमें रायपुर से कितने थे? 473 और दुर्ग से कितने थे? तो 107 सत्याग्रही थे। क्लियर है। फिर छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत तो 27 नवंबर 1940 को पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा क्या किया जाता है? माना रायपुर से व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रारंभ किया जाता है और ये छत्तीसगढ़ के प्रथम सत्याग्रही थे, प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे, ठीक है। क्या थे? तो छत्तीसगढ़ के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे। फिर इसके बाद क्या कर लिया जाता है? इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार करके कितनी सजा दी जाती है? तो 1 साल की इनको सजा सुनाई जाती है। फिर 2 अप्रैल 1941 को सत्याग्रहियों का एक दल कहां निकलता है? दिल्ली की ओर रवाना होता है। इसलिए इस व्यक्तिगत सत्याग्रह को दिल्ली चलो अभियान भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो दिल्ली चलो अभियान भी कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो दिल्ली चलो अभियान चल रहा है व्यक्तिगत सत्याग्रह में, उसमें छत्तीसगढ़ के रामेश्वर साहू, राजाराम साहू, ज्वाला प्रसाद, यदुनंदन प्रसाद, ये सत्याग्रही जा रहे थे और जाने के दौरान इनको ललितपुर उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है। कहां से? तो ललितपुर उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया गया। कब? तो 8 अगस्त 1941 में। और ललितपुर से गिरफ्तार करके इनको प्रारंभ में किस जेल में रखा गया? तो झांसी जेल में। झांसी जेल से कहां स्थानांतरित किया गया? सागर जेल। और सागर जेल से कहां? तो बिलासपुर जेल। और बिलासपुर जेल से फिर क्या होते हैं, ये जो सत्याग्रही थे ये रिहा होते हैं। क्लियर है? समझ में आ गया? समझ में आया कि नहीं आया? जल्दी से बताओ, जल्दी बताएं आप, समझ में आया कि नहीं आया? आराम से लिख लेंगे, आंसर राइटिंग भी कर लेंगे इसको, ठीक है। तो हालांकि है टॉप एमसीक्यू सीरीज, लेकिन इसमें आपको हम Mains का भी आंसर राइटिंग का कंटेंट प्रोवाइड करवा दे रहे हैं। क्लियर है?
तो व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से किसने इस राज्य में इसका प्रारंभ किया? तो इस राज्य में इसका प्रारंभ किसने किया? पंडित रविशंकर शुक्ल जी के द्वारा क्या किया गया? इस राज्य में इसका प्रारंभ किया गया। क्लियर है? देखें अगला क्वेश्चन हम। अगला क्वेश्चन, ठाकुर छेदीलाल ने पद यात्रा का नेतृत्व करते हुए कब व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया? देखो एक पॉइंट और लेके आ गया आपके लिए मैं, ठीक है। ठाकुर छेदीलाल ने पद यात्रा का नेतृत्व करते हुए कब व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया था? ठीक है, कब व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया गया था, किसके द्वारा? तो ठाकुर छेदीलाल जी के द्वारा। ठीक, तो ये 17 अक्टूबर को किया गया था, 13 अक्टूबर को, 22 अक्टूबर को कि 21 नवंबर को। तो ठाकुर छेदीलाल जी के द्वारा 22 अक्टूबर को क्या किया गया था? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रारंभ किया गया था पद यात्रा के माध्यम से। ठीक है, लेकिन इनको हम लोग क्या नहीं कहते हैं? प्रथम सत्याग्रही नहीं कहते हैं। प्रथम सत्याग्रही किसको कहते हैं? तो प्रथम सत्याग्रही हम पंडित रविशंकर शुक्ल जी को कहते हैं। ठीक है, किसको कहते हैं? तो पंडित रविशंकर शुक्ल जी को कहते हैं। ठीक है, लेकिन उन्होंने कब किया था? तो 27 नवंबर को किया था। ठीक, ये सिर्फ क्या कर रहे थे? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह को सपोर्ट करते हुए पद यात्रा निकाले थे, लेकिन एक्चुअल जो सत्याग्रह होना चाहिए था वो किसके द्वारा किया गया था? तो वो किया गया था पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा। क्लियर है? अगला, निम्न कथन पढ़िए। 8 अगस्त 1941 को व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लेने वाले छत्तीसगढ़ के कार्यकर्ताओं को ललितपुर के पास गिरफ्तार किया गया। दूसरा, इन कार्यकर्ताओं में ज्वाला प्रसाद मिश्र, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव सम्मिलित थे। पंडित रविशंकर शुक्ल ने इसका नेतृत्व किया था। तो मैंने अभी बताया था आपको कि 8 अगस्त 1941 को क्या किया गया, इनको गिरफ्तार किया गया था। कहां से गिरफ्तार किया गया? ललितपुर से। ललितपुर से गिरफ्तार करके फिर कौन सा जेल? तो झांसी, झांसी से सागर, सागर से आपका कहा? बिलासपुर, और बिलासपुर से फिर ये होते हैं रिहा। पहला कथन सही है आपका। दूसरा, इन कार्यकर्ताओं में ज्वाला प्रसाद और यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव सम्मिलित थे, बिल्कुल सही, अभी बताया था मैंने। राजेश, राजेश, रामेश्वर साहू, राजा राम साहू, ज्वाला प्रसाद और यदुनंदन प्रसाद क्या थे? मुख्य रूप से इसमें सम्मिलित थे, तो ये कथन भी सही हो गया। फिर तीसरा बोल रहा है पंडित रविशंकर शुक्ल ने इसका नेतृत्व किया था, तो क्या किया था? नहीं, ये तो पहले ही गिरफ्तार हो गए थे जब माना में इन्होंने क्या नहीं क्या किया था, तो सत्याग्रह किया था, और माना में सत्याग्रह करने के उपरांत इनको एक साल की सजा दी गई थी, तो ये पहले गिरफ्तार हो चुके थे। तो पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा इसका क्या नहीं किया गया था, तो पंडित रविशंकर शुक्ल के द्वारा इसका नेतृत्व नहीं किया गया था। तो तीसरा क्या हो जाएगा आपका? गलत है। सही उत्तर हमको चुनना है, एक और दो सही है, कहाँ दिख रहा है? बी में। आंसर क्या होगा आपका? बी इसका आंसर हो जाएगा। सारणी एक को सारणी दो से मिलाना है आपको। छत्तीसगढ़ जहां व्यक्तिगत सत्याग्रह हुए और कौन थे जो सत्याग्रही थे, कहाँ कहाँ से? तो रायपुर, बिलासपुर, धमतरी, दुर्ग दिया गया है, ठीक। अब आपको पता है रायपुर आया तो रायपुर के अंतर्गत सीधे कौन रहेंगे? पंडित रविशंकर शुक्ल। बिलासपुर, बिलासपुर में रामगोपाल तिवारी, धमतरी, धमतरी के छोटेलाल श्रीवास्तव और दुर्ग के घनश्याम सिंह गुप्त। ये तो बिल्कुल सही सुमिलित है। एक दो तीन चार कहाँ दिख रहा है? एक दो तीन चार डी में दिख रहे हैं। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को फिर सूची दो से मिलाना है, वही व्यक्तिगत सत्याग्रह और स्थान, ठीक है। सत्याग्रह में शामिल कौन और किस स्थान से थे? आचार्य विनोबा भावे, यति यतनलाल जैन, रामगोपाल तिवारी, रत्नाकर झा, कौन कौन किस स्थान से थे, मिला लेंगे आराम से। विनोबा भावे तो जानते ही आप, भाव हो गया है, इसको भावे कर लें आप, विनोबा भावे, ठीक है। क्या विनोबा भावे, ये पौनार, यति यतनलाल जैन, रामगोपाल तिवारी। यति यतनलाल जैन को जानते कहाँ से हैं? रामगोपाल तिवारी। रामगोपाल तिवारी तो बिल्कुल कहाँ के हैं? बिलासपुर के हैं, कोई शक नहीं है। और रत्नाकर झा दुर्ग, यति यतनलाल जैन रायपुर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहला का एक सभी में है, यति यतनलाल जैन रायपुर, दूसरा का तीन ए में दिख रहा है और डी में दिख रहा है, मतलब आपका बी और सी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया यहीं पे। फिर रामगोपाल तिवारी बिलासपुर, तीन के बाद चार, और रत्नाकर झा दुर्ग, मतलब ए क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो 1940 तक की घटनाएं आपकी इस तरह समाप्त हो रही है, ठीक। इसके बाद हम लोग देखेंगे आगे कल भारत छोड़ो आंदोलन, उसी में देखेंगे रायपुर षड्यंत्र केस, रायपुर डायनामाइट केस, ठीक है। इन चीजों पर क्या करेंगे हम कल के वीडियो में चर्चा करेंगे। फिर वही पसंद आ रहा है तो क्या कर दो भाई, लाइक कमेंट कर दो यार, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स को, ठीक है। तो मिलते हैं हम कब, तो कल, कल फिर आऊंगा मैं, मिलेंगे और आगे के विषय पर क्या करेंगे हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।